प्सक्राइब करे एश्ट्रो गुरुजी चैनल को और बेल आइकान को अवस्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे और नई नई ज्यानवरदक जानकरिया आप हमारे चैनल से पाते रहें मित्रो आज हम आपको बताने जा रहे हैं स्री देवी कवच का पाठ सुनने मातर से काल भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा देवी कवच का पाठ सुनने से वन्श ब्रद्धी होती है और परिवार की पूर्ण तरह से रक्षा होती है देवी की क्रपा से उस परिवार पर जीवन में कोई आपत्ती नहीं आती है तो मित्रो ध्यान पुरवक इस पार्ट को आप सरवन करेंगे तो इसका अनंत गुना फल आपको प्राप्त होगा आरंब करते हैं मित्रो ध्यान पुरवक हाद जोड़ करके बेठें ओम स्री चंडिगा देवी को हम नमस्कार करते हैं मारकंडी जी ने कहा कि पिता महा जो इस संसार में परम गोपनिय तथा मनुष्यों की सब प्रकार से रक्षा करने वाला है और जो अब तक आपने दूसरे किसी के सामने प्रकट नहीं किया हो ऐसा कोई साधन मुझे बतलाईए तब ब्रह्मा जी कहते हैं कि ब्रह्मन ऐसा साधन तो एक देवी का कवची है जो गोपनिय से भी परम गोपनिय है पवित्र तथा संपुर्ण प्राणियों का उपकार करने वाला है महामुने उसे आप ध्यान पुरवक सुनिये देवी की नौ मुर्तिया है जिने नौ दुरगा कहा जाता है उनके अलग-अलग नाम बतलाए गए हैं पहली देवी का नाम शैल पुत्री है दूसरी देवी का नाम ब्रह्मचारिनी है तीसरी का नाम चंद्रघंटा है चोथी मुर्ति को कुश्मांडा कहते हैं पांचवी का नाम दुरगा है इसकंद माता है देवी के छटे सुरूप को कात्याईनी कहते हैं सात्वा कालरात्री और आठवा सुरूप महागोरी के नाम से जगत में प्रसिद्ध है। नवी देवीक दुरगा का नाम सिद्धी दात्री है। ये सब नाम सरवग्य, महात्मा, वेद, भगवान के द्वारा ही प्रतिपादित किये गए हैं। जो मनुष्य अगनी में जल रहा हो, रण भूमी में सत्रों से घिर गया हो, युद्ध छेत्र में यदि वह घिर गया हो, विसम संकट में यदि पढ़ गया हो, तथा इस प्रकार भई से आतुर दरा हुआ हो, जो भगवती दुरगात की शरण में चला जाए, तो उसका कभी को पर भी उसके उपर कोई विपत्ती नहीं आती है, और उन्हें दुख आधी भई की प्राप्ती भी नहीं होती है, जिनोंने भगती पुर्वक देवी का इश्वरण किया है, उनका निश्चे ही कल्यान होता है, जो देवी तुमारा चिंतन करते हैं, उनका तुम निह संदे रक्षा करती हो, चामुंडा देवी प्रेत पर सवारी करती हो, वाराही देवी भेंसे पर सवारी करती हो, एंद्री का वाहन एरावत है, हाती है, वेश्णवी देवी गरूर पर आसन जमाती है, माहिश्वरी देवी वरशब पर यानि बेल पर आसन अपना जमाती है, कोमार धारन किये हुए वती है और व्रशव पर यानि बेल पर बैट कर इश्वरी देवी ने श्वेत रूप धारन कर रखा है और ब्रामी देवी हंस पर बेठी हुई है और सब प्रकार के आबुशनों से विभूशित है इस प्रकार ये देवियां सभी माताएं सब प्रकार की प्रकार்ख शक्तियों से संपन्न गेंने, इनके शिवा और भी बहुत से देविया है जो अनेक प्रकार के आबुशनों की सोभा से युक्त तथा बहुत प्रकार के रट्नो से शोबित है यह सारी देविया क्रोद में भरी भूइ है और अपने भक्त की रक्षा के लिए रत पर बेठी दिखाई देती है ये देवियां संख, चक्र, गदा, पदम, शक्ति, हल, मुसल, खेटक, तोमर, परुशूर, पास, कुंत, और त्रिशूल, उत्तम, शांख, धनुश और अस्त, सस्त्र अपने हाथों में धारण किये रहती है राक्षसों के सरीर का नाश करना और अपने भक्त को अभईदान देना और देवताओं का कल्यान करना यहीं उनके अस्त्र सस्त्र धारण करने का मुख्य उद्देश है और महान रोदर रूप, अत्यनत घोर, पराक्रम, महाबल और महान उस्साह वाली देवी, तुम्हान और देखना भी बड़ा कठिन है सत्रूओं का भई बढ़ाने वाली जगदंबिके आप मेरी रक्षा कीजिए पूर्व दिशा में एंद्री मेरी रक्षा करे अगनी कोण में अगनी शक्ती और दक्षन दिशा में वाराही तथा नैरत्य कोण में खडग धारनी मेरी रक्षा करे पस्चिम दिशा में वारुनी और वायव्यको कोण में मरग पर सवारी करने वाली देवी मेरी रक्षा करे और उत्तर दिशा में कोमारी इशान कोण में शूल धारनी देवी मेरी रक्षा करे ब्रमानी तुम उपर की ओर से मेरी रक्षा करो वेश्णवी देवी नीचे की ओर से मेरी रक्षा करो इसी प्रकार सव को अपना वाहन बनाने वाली चामुंडा देवी दसो दिशाओं में मेरी रक्षा करे जया आगे से रक्षा करे विजिया पीछे की ओर से मेरी रक्षा करे वाम भाग में अजिता दक्षन भाग में अपराजिता मेरी रक्षा करे उद्योतिनी मेरी शिखा की यानि चोटी की रक्षा करे उमा मेरे मस्तक के उपर विराजमान होकर मेरी रक्षा करे और ललाट में माला धहरी रक्षा करे यशश्विनी देवी मेरी भोहों की रक्षा करे भोहों के बीच में भाग में त्रिनेत्रा और नत्नों की यम घंटा देवी मेरी रक्षा करे दोनों नेत्रों के बीच भाग में शंकिनी और कानों में द्वार वासिनी मेरी रक्षा करे प्रश्ट वंच भाग की मेरू दंड में रह करके रक्षा करे। ललिता देवी हरदय में विराजमान होकर शूल धारनी उदर में रह करके रक्षा करे। तेजसी देवी चरणों के आगे के भाग की रक्षा करे। श्री देवी पेरों की उंगलियों में और तल वासनी पेरों के तलवे में रह करके रक्षा करे। अपनी दाडों के कारण भयंकर दिखाई देने वाली द्रस्ता कराली देवी नखों की और उर्द्व केशनी देवी हमारे केशों की यानि हमारे बाल की रक्षा करे। और रोमा मलियों के चिद्रों में कोबेरी और तवचा की वागीश्वरी हमारी रक्षा करे। भेदन नहीं हो सकता है वहाँ अभेद्या देवी सरीर की समस्त संधियों में यानि जोडों में रह करके हमारी रक्षा करे। हे ब्रह्मानी आप मेरे वेरी की रक्षा करे। चत्रेश्वरी देवी छाया की तथा धर्मधारनी देवी मेरे अहंकार की और मन और बुद्धी की रक्षा करे। हात में वज्रधारन करने वाली देवी वज्यहस्त्रा देवी मेरे प्राण की रक्षा करे। अपान, व्यान, उदान और समान वायू की रक्षा करे। कल्यान से सोबित होने वाली भगवती कल्यान सोबना मेरे प्राण की रक्षा करे रस रूप गंद सब्द इसपरस इन विशियों का अनुभव करते समय योगिनी देवी मेरी रक्षा करे तथा सत्व गुण रजोगुण तमोगुण की सदार नारायनी हमारी रक्षा करे वाराही हमारी आयू की रक्षा करे वैश्णवी हमारे धर्म की रक्षा करे चक्रिनी चक्रधारन करने वाली देवी यश किर्ती लक्ष्मी धन और विद्या की रक्षा करे और इंद्रानी देवी आप मेरे गोत्र की रक्षा करे चंडिके देवी तुम मेरे पशुवों की रक्षा करो महालक्ष्मी पुत्रों की रक्षा करे और भेरवी पत्नी की रक्षा करे मेरे पत्थ की यानि मार्ग की सुफदा देवी मार्ग की रक्षा करे और राजा के दरबार में महालक्ष्मी देवी सदा रक्षा करे तथा सब और व्याप्त रहने वाली विजिया देवी संपुर्ण भयों से मेरी रक्षा करे देवी जो इस्थान कवच में नहीं कहा गया है अत एव रक्षा से जो रहित हुआ है वह सब तुम्हारे द्वारा सुरक्षित हो जावे क्योंकि तुम विजय शालेनी पाप नाशनी हो यदि अपने सरीर का मनुष्य भला चाहे तो बिना कवच के मनुष्य को एक पक भी आगे नहीं रखना चाहिए कवच का पाट करके ही कोई यात्रा आरंब करना चाहिए जिससे यात्रा सफल हो जाती है कवच के दौरा सब और से सुरक्षित मनुष्य जहां कहीं भी जाता है वहां वहां उसे धन लाब होता रहता है तथा संपूर्ण कामनाओं की सिध्धि करने वाली उसे विजय की प्राप्ती होती है वह जिस जिस प्रिय वस्तु का वह चिंतन करता है उस मनुष्य को निश्चे ही वह प्राप्त हो जाती है वह पुरुस इस प्रत्वी पर तूलना रहित महान एश्वर का भागी हो जाता है और कवच से सुरक्षित मनुष्य निर्भई हो जाता है युद्ध में उसकी पराजय यानि उसकी हार नहीं होती है तथा वह तीनों लोकों में पूज निय हो जाता है देवी का यह कवच देवताओं के लिए भी दुरलब है जो प्रतिदिन यानि रोजाना नियम पूरवक तीनों संद्याओं के समय सरद्धा के साथ इसका पाठ सुनता है या इसका पाठ करता है उसे देवी की कला प्राप्त हो जाती है तथा वह तीनों लोकों में कहीं भी पराजित नहीं होता है इतना ही नहीं वह अपम्रत्यू यानि दुरगटना से उसकी कभी म्रत्यू नहीं होती है और सो से अधिक वर्षो तक वह जीवित रहता है मकरी, चेचक, कोड, आडी सभी प्रकार की व्यादियां भी नश्ट हो जाती है कनेर भांग अफीम धतुरे आदी का जहर, साप बिच्छू के आदी के काटने का जहर और तेल आदी के संयोग से बनने वाला जहर, क्रत्रिम जहर ये सब प्रकार के जहर दूर हो जाते हैं उसका कोई असर नहीं होता है इस प्रत्वी पर मारण, मोहन, वशीकरण, आदी जितने भी तांत्रिक कर्म होते हैं तथा इस प्रकार के जितने भी मंत्र, यंत्र होते हैं वे सब इस कवच को हुरदय में स्रदा पुर्वक धारण करने पर उस मनश्ट को देखते ही नश्ट हो जाते हैं यही नहीं प्रत्वी पर विचरने वाले ग्राम देवता, आकाश चारी देव, विशेस जल के संबंद से प्रकट होने वाले देवगण, उपदेश मात्र से सिद्ध होने वाले निम्न कोटी के देवता, अपने जन्म के साथ प्रकट होने वाले देवता, कुल देवता, माला, कंटमाला डाकिनी शाकिनी अंतरिक्ष में घुमने वाले अत्यंत बलवती भायनक डाकिनिया ग्रह भूत पिसाच यक्ष गंदर्व राक्षस ब्रह्म राक्षस बैताल कुश्मांड भेरवादी अनिष्ट कारक देवता भी इस कवच को हरदे में धारण किये रहने पर उस मनुष्य के सामने ये सब देवता नहीं आते हैं कवच धारण करने वाले मनुष्य को राजा से विशेश सम्मान प्राप्त होता है यह कवच मनुष्य के तेज की वरद्धी करता है और यह उत्तम कवच का पाड़ करने वाला मनुष्य किरती से विभूशित होकर के इस प्र कवच का पाठ करके उसके बाद स्री दुर्गा सप्तसती का पाठ करता है या इस कवच को स्रवन करता है दुर्गा सप्तसती पाठ को स्रवन करता है उसकी जब तक वन परवत रहते हैं और काननों सहित यहां प्रत्थी जब तक टिकी रहती है तब तक यहां पुत्र पोत्र आ पासिरवास से उस नित्य परमपद को प्राप्त कर लेता है जो देवताओं के लिए भी बड़ी दुरलब है वह सुन्दर दिव्य सुरूप को धारन करता है तेयस्वी बन जाता है और कल्यान में शिव के साथ आनंद का भागी वह मनुष्य हो जाता है तो मित्रू स्रद्धा पुर्वकिसे सुन्ने मात्र से भी व्यक्ति को भगवती की क्रपा प्राप्त होती है और वह व्यक्ति निर्भई हो जाता है किसी प्रकार का संकट उसके जीवन में नहीं आता है तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी हमारा वीडियो पसंद आया होगा यदि पसंद आया हो तो आप इसे लाएक लाएक अवश्य करें इस ग्यान वर्दक जानकारी को अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करना नहीं भूले जै माता दी मित्रों फिर मिलेंगे